बार्तिय जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्रिमान बंदरलाल सैनी जी पूरव मुख्य मंत्री श्रीमसी वसुंद्रा राजे जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान अर्द्युन्राम मेगवाल जी नेता प्रतिब्रक्ष स्रिमान गुलाब चन कटारिया जी साउसद में मेरे साथी गण विधायक गण राजस्तान भाजपा के सभी सन्मान ये नेता कायर करता गण सुर्मा अवर चुर्मारो सारे देश में सरनाम चुरू स्री साला सर बालाजी नी धरती चुरू ने प्रणाम बाबा थारी देश विधेश में खूब गणी मानन येता है दूर दूर से लाखा लोग थारा दर्शन करनावे दद्रेवामा विराजे जाहर विर गोगा जीने नमान इधरती सुवीर गण्योड्या निमजय और उंचा उंचा तीबडा सोने का पहाडा नभी मात देवे है शक्तिरी भूमी शोर्यरो आगार सर्व धर्मस मभावरो चुरू विश्व कल्यान सेवा और मानवतारो संदेश देवता चुरू अठैरी जन्ताने वीर सपुताने ममता मई माता बहनाने नमान और गणो गणो अभिनानदान आज आपका मिजाज कुछ और लग रहा है सबसे पहले मेरे साथ दोनों बुठी बन करके पूरी ताकत से बोलिये भारत माता की आवाज बोलो भारत माता की भारत माता की आपकी ये भावनाएं आपका ये उत्सा आपका ये जोश मैं भली भाती समझ रहा हूँ आज एक ऐसी पल है आओ हम सब भारत के प्राक्रमी वीरों को नमन करें सर जुका करके नमन करें आज चूरू की धरती से मैं देश वासियों को विश्वास दिलाता हूं की देश सुरक्षित हाथों में है भाई और बहनों साल 2014 में विजय संखनार युवा संगम के दोरान मैंने मेरे दिल की बात आप सब के सामने रखी थी मैं 2014 की बात कर रहा हूं और मेरी आत्मा कहती है आज का दिवस उसे फिर से दोराने का दिवस है और चुरू की धरती से मैं देश वासियों को फिर से एक बार दो हजार चौदा के मेरे इंशब्दों को माह भारती के विरों को नमन करते हुए आज मैं फिर से दोरा रहा हूं सौगंद मुझे इस मिट्टी की सौगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूगा मैं देश नहीं रुकने दूगा मैं देश नहीं जुकने दूगा सोगंद मुझे है मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूँगा मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा मेरा वचन है मेरा बचन है भारतमा को मेरा बचन है भारतमा को तेरा सीस जुकने नहीं दूँगा सोगंद मुझे इस मित्टी की मैं देश नहीं मित्टने दूँगा जाग रहा है देश मेरा हर भारतमासी जीतेगा जाग रहा है देश मेरा हर भारतमासी जीतेगा सोगंद मुझे इस मित्टी की मैं देश नहीं मित्टने दूँगा हमें बेश वास्यों हमें फिर से दहराना है और खुद को याद दिलाना है न भटकेंगे न अटकेंगे कुछ भी हो हम देश नहीं मित्टने देंगे सोगंद मुझे इस मित्टी की मैं देश नहीं मित्टने दूँगा मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा साथियों देश से बढ़ कर कुछ नहीं होता है देश की सेवा करने वालों को देश के निर्वान में लगे हर व्यक्ति को आज के इस महत्मपुन दिवस पर फिर एक बार यह प्रधान सेवग नमन करता है कल आपने भी देखा होगा कि आजादी के सत्तर बर्ष बात राष्ट रक्षा के लिए प्रान नियुच्छावर करने वाले हमारे अमर शहीदों की याद में देश को राष्ट्रिय समर राष्ट्रिय समर समारक समर्पित किया गया नेशनल वार मेमोरियल राजस्तान के लिए और खास तोर पर चुरू जुझनू और सीकर के इस पूरे इलाके के लिए तो ये इसलिए भी अतिक अहम है क्योंकि आप सभी ने अनेख सपूत देश को समर्पित किये हैं यहां के हजारों नौजवान सीमा पर राष्टरक्षा में डटे हुए हैं और इसलिए आपका सम्मान आपकी सेवा मेरे लिए बहुत महत्वपून है साथियों आपके इस प्रधान सेवक ने शहीदों के परिवारों से पूर्व सहिनिकों से वन रैंक वन पेंशन को लागू करने का भी बादा किया था मुझे खुशी है कि चूरू और राजस्तान के हजारों परिवारों सहीद देश भर के बीस लाग से अधिक सैनिक परिवारों को वन रैंक वन पेंशन का लाब मिल चुका है इस योजना के लागू होने के बाद हमारी सरकार 35,000 करोड रुपिये 35,000 करोड रुपिये ये हमारे फोजी परिवारों को वित्रित कर चुकी है और इसका बहुत बड़ा लाब राजस्तान के एक लाग से भी अधिक फोजी परिवारों को हुआ है बाई और बहनों आपका ये प्रधान सेवक ये काम इसलिए कर पा रहा है क्योंकि हमारे लिए खुच से बड़ा दल है और दल से भी बड़ा देश है इसी भावना के साथ हम निरंतर पूरी इमानदाली से देश के एक एक जन की सेवा में जुटे हैं साथियों जय जवान जय किसान जय विज्ञान इन भावनाओं को साथ लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं मुझे खुशी है कि दो दिन पुर्व देश के इतिहास में किसानों के लिए बनाई गई सबसे बड़ी योजना की शुप शुरुवात हुई है बाबा गोरगनात का तो इस भूमी से भी नाता रहा है उनके आशिरवात से यूपी के गोरगपूर से प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी को लौँच किया गया एक बटन दबाते ही देश भरके एक करोड से अधिक किसानों के बैंक खाते में दो हजार रुपिय की पहली किस पहुँच गई है और बाकियों को बेजने का काम तेज गती से चल रहा है साथ्यों जो रुपिय सीधे मोधी सरकार देश के बारा करोड से जादा छोटे किसान परिवारों को देने वाली है उसमें चूरू और राजस्तान के भी पचास लाग से अधिक किसान परिवार शामिल है पचास लाग किसान परिवार लेकिन मेरे भाईयो बहनों खास करके राजस्तान के मेरे किसान भाईयो बहनों दुख की बात ये है कि परसों जिन एक करोड से अधिक किसान परिवारों को मोधी सरकार की तरफ से सीधी मदद की पहली किस्त पहुँची उसमें चूरू का राजस्थान का एग भी किसान परिवार नहीं है क्यों हुआ ऐसा? इसलिए हुआ क्योंकि यहां की सरकार ने अभी तक केंद्र सरकार को लाभार्ति किसानों की सूची ही नहीं भेजी है उत्तरपदेश ने भेजी, बिहार ने भेजी, महराष्टर ने भेजी, गुजरात ने भीजी, तमिलाडू समेत, अनेक राज्यों ने सूची भेजी, लेकिन राजस्तान की कॉंग्रेस सरकार से किसानों की लिष्ट मिलने का हमें आज भी इंतजार है मैं राजस्तान की कॉंग्रेस की सरकार को इस चुरू की धर्ती से राजस्तान की भूमी पर आकर के आगर पुरवग्विनंति करता हूँ कि वो किसानों के हीत के लिए हमने जो योजना शुरू की गई है की है इस योजना को रोकने का प्रयास न करें, राजस्तान के किसानों का नुक्सान न करें आप मुझे बताईए भाईयो, राजनिती अपनी जगा पर है, लेकिन किसानों का हक रोकना चाहिए क्या रोकना चाहिए क्या, अगर दिल्ली सरकार देती है तो मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए अगर किसानों के जेब में पैसा आएगा खर्ता करेगा तो राजस्तान का भला होगा की नहीं होगा राजस्तान के किसान का भला होगा की नहीं होगा लेकिन पता नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा है हमारे कॉंग्रेस के मित्रों को हो क्या गया है साथियों आपके इस प्रधान सेबग ने किसानों के लिए जो योजना बनाई है उसका लाब आपको निरंतर होगा बलेवाद देर कर रहे हो लेका हम पीछे लगे हैं सूची लेकर के रहेंगे और राजस्तान के किसानों को भी पाइसा पहुचा के रहेंगे और अभी की स्थिति के हिसाब से ही पच्चतर हजार करोड रुपिये हर वर्स किसानों के बैंक खाते में सीधे बिना किसी बिचोलिये के कोई दलाल के बिना सीधे सीधे किसानों के खाते में जमा हो जाएंगे इसका मतलब यह हुआ कि अगले दस साल में साड़े साथ लाग करोड रुपिये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसपर किये जाने वाले हैं साड़े साथ लाग करोड रुपिया और इसके लिए किसानों को कुछ नहीं करना है आपके फोन पर संदेश आएगा कि पैसे जमा हो गए हैं फिर बैंक में जाईए एटियेम में जाईए पैसे निकालिए और बीच खात दवा जैसे अनेक जरुरतों को पुरा किजिए भाई यो भेनों एक फर्वरी को जब संसद में इस योजना का एलान हमने किया था तो कई लोग कहने लगे थे कि ये हो ही नहीं पाएगा ये नामुम्किन है लेकिन अब नामुम्किन मुम्किन है क्योंकि ये मोदी सरकार है पचीस दिन के भीतर भीतर किसानों के खातों में पहली किस्त पहुंचनी शुरू हो गई साथियों देश के किसान देश के गरीब का कल्यान हमारी सरकार की प्रात्मिक ताओं में है लेकिन जब उनसे जुड़ी योजनाओं पर भी राजनीती की जाती है तो दुख होता है इसका एक और उदारन आईश्मान भारत योजना इस योजना के तहट देश भर में पचास करोड गरीबों को हर वर्स पांच लाख रुपिये का मुप्त इलाज सुनिस्शित किया जा रहा है अभी तक देश में तेरा लाख से अधिक गरीब मरी योजन को मुप्त में इलाज मिल चुका है लेकिन इसमें भी इन तेरा लाख लोगों में भी राजस्तान का एक भी भाई एक भी बहन या एक भी बच्चा नहीं है कारण क्या है? क्या कारण है? क्या कारण है? सारे देश को मिला क्योंकि यहां की कॉंग्रेस सरकार ने इस योजना से जुड़ने के लिए भी गंभीरता नहीं दिखाई मेरा राजस्तान सरकार से ये भी आग रहा है कि जल्ड से जल्ड आयुश्मान योजना से जुड़कर यहां के गरीब परिवारों के जीवन को आसान बनाने का काम करे साथियों स्वास्त हो सिक्षा हो हमारी सरकार सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रही है हम ऐसे लक्ष पूरे करने का प्रयास कर रहे हैं जिनके बारे में पहले कोई सोच ही नहीं सकता था यह बदला हुआ भारत नई रप्तार के साथ काम कर रहा है मुझे इस बात का गर्व है कि पिछले चार साल में ही गरीबों के लिए देड़ करोड मकान बन चुके हैं स्थिती यह है कि अगर पुरानी गती से हम काम करते तो हमें इतने मकान बनाने में शायद कई दसक लग जाते और तिन तिन पीडी तक शायद पक्ता गर रहने को नहीं मिलता राजस्तान में भी प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट साथ लाख से अधिक गर गरीबों के बन चुके हैं जिसमें से साथ अजार से अधिक यह हमारे चूरू जिले में ही बने हैं साथियों गरीबों को गर मिल ही रहे हैं साथ ही मद्यमबर के घर के सपने को भी पूरा किया जा रहा है होम लोन के ब्याच पर छूट की योजना से मद्यमबर के साथियों को पांस से छे लाख रुपिये तक की बचत बीस बर्स की अवदी में तय है इतना ही नहीं पहले की सरकार के समय होम लोन की जो ब्याच दर 10 प्रतिशत से अधिक हो चुकी थी और अब 8 या 9 प्रतिशत है साथियों हाल में GST कांसिल ने एक महत्वपुन फैंसला लिया है गरों पर लगने वाले जी एस्ट में बड़ी कटोती की गई है अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में मकानों पर जी एस्टी अब 12 प्रतिशत से गटा कर सिरफ 5 फिस्ट दी तो एफ़डेबल हाउसिंग पर इसको 8 प्रतिशत से गटा करके सिरफ एक प्रतिशत किया गया एक परसन ना मात्र का इससे मद्दमबर के उन साथियों को लाबता है जो गर खरीदने की सोच रहे है इतना ही नहीं एफ़डेबल हाउसिंग की परिभाशा भी बदल गई है दिल्ली एंसियार बैंगलूरू चेन नहीं हाइदराबाद कोलकाता और मुंबई जैसे शहरों में साथ वर्ग मीटर कारपेट एरिया तक के घर एफ़डेबल माने जाएंगे जबकि नौन मेटरों शहरों में नब्बे वर्ग मीटर तक के घर एफ़डेबल माने जाएंगे जिनकी अधिक तक किमात 45 लाख रुपिय होगी साथ क्यों केंद्र सरकार की तरफ से चूरू के विकास के लिए आप सभी के जीवन को आसान बनाने के लिए अनेक कदम उठाए गए हैं वसंद्राजी की सरकार के समय ही यमुना का पानी चूरू के अनेक इलाकों तक पहुँचा और अगर यहां की सरकार ने गंबीरता दिखाई तो बाकी जगों तक भी जल्द ही यमुना का पानी पहुँच जाएगा इसी प्रकार हमारी सरकार द्वारा इस छेत्र की कनेक्टमिटी पर विशेश बल दिया गया है गावों में सडकों पर तेजी से काम किया गया है वही नेशनल हाइवे का निर्मान भी तेज गती से हो रहा है सिरसा से चुरू वाया नोहर सहावा और तारा नगर नेशनल हाइवे को लेकर भी प्रक्रिया तेजी से पूरी की जा रही है इसके अलावा अनेक नई ट्रेने इस पूरे छेत्र में सुरू की गई है यहां रेल लाइनों के बिजली करन का काम भी तेजी से चल रहा है जिन जगों पर अभी भी रेल कनेक्टिविटी की संभावना है उनको भी जोडने का प्रयास किया जा रहा है भाई यो और बहनों सडक हो रेल हो बिजली हो पानी हो गरीबों को अपना गर हो सौचालय हो गैस का कनेक्शन हो भारतिय जनतापार्टि की सरकार ने इन सुविदाओं से सामान्य मान्वी को जोडने का प्रयास किया है इसी तरह उजवला योजना के तहट पचास लाग से अधिक रसोई गैस के मुफ्त कनेक्शन दिये गए हैं जिसमें से देड़ लाग से अधिक चुरू की ही मेरी गरीब दलीत मंचीत माताओं बहनों को मिले हैं देश के विकास में देश के संसाधनों पर सबको समान अवसर मिलें यही हमारा प्रयास है साथियों गरीब का किसान का जवान का और नव जवान को सम्मान देने का अप्रयास अगर संभव हो पा रहा है तो इसके पीछे एक ही ताकत है कौनसी ताकत है यह सब संभव हो रहा है कौनसी ताकत है कौनसी ताकत है अरे मोदी की ताकत नहीं है यह तो आपके एक वोट की ताकत है जितने दिल्ली में मजबुत सरकार बनाई है आपका ही वोट है जिसने 2014 में केंद्र में एक मजबूत सरकार बनाई थी जिसका दम आज दुनिया देख रही है देख रहा है कि नहीं दिख रहा है दम दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है आपको जो जुरूर दिख रहा है अब आपको ही वोट मजबूर और कमजोर सरकार का सपना देखने वालों को जवाब देगा और आपका है वोट मुझे वर भारतिय जनता पार्टि को पहले से जादा मजबूती देगा ये मेरा विस्वास है इसी विस्वास के साथ एक बार फिर यहां भारी संख्या में मुझे आशिर्वाद देने के लिए आप आए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं आज का ऐसा आउसर है पूरी तांकत से फिर से एक बार हो जाए भारत माता की पूरी तांकत से हो जाए भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धनिवाद